दोस्तों आज हम लोग चार जुन 2018 CGL का जो इंग्लिस का पेपर है वो कर रहे है बच्चे इसके पहले मैंने आपका GS अपलोट किया है चार जुन 2nd shift का वो आप देख लीन अगर नहीं देखा है को आपनी तो चले स्टार्ट करते हैं बच्चे इंग्लिस में देखियो फर्स्ट कोश्चन जो है आपका वो है आपका सेंटेंस इंप्रोव्मेंट का कि यहां पर जो अंडरलाइन किया हुआ है उसको आप बच्चे करिये इसको सब्सक्राइब करना है आपको इसको रिप्लेस करके इसके जगा पर कोई और वर्ट्स यूज करना है देखिये बच्चे इफ यू जॉइन इस जॉब नौ इट प्रूफ्स तो भी गोड इन दर लॉंग रन बच्चे इसमें एक रूल होता है एंग्लिस में कि दर आपका इस जो है आपका अगर इफ आल जो स्टार्ट्наком में लिखाओ है अगर ये सेंपल प्रेजrं तो इसके बाद बुला जो छोता है वो स्मीव्र, फ्यूचर में होना चाहिए थो इसज했던 इस वजज़े सिर्छ जुज है सो इसल्लेवर्स पार्ट इसका सही आंसर है चैवंचिंद को सेकंद बत्षे जो आपका है सेंटिएट्स आरेंगमेंट का है तो उसमें क्या होता है ज्लिचे सेंटेंश आरेंशमेंड में आपको मुझे आपको लिते हमें पर पटार। तो इसका एक तरीका जो होता है वो करने का तरीका सबके अपने अलग-अलग सबसे बेस इसका अप्रोच ही होता है कि आप जितना रीडिंग करते हो ना नियूस पेपर बगरा यह जितने जादा आप कोई बुक पढ़ते हो इंग्लिश की तो उसे आपकी in other Southeast Asian nations regularly kills wildlife-like whales and turtles that ingest the waste. Bipartal environmental groups have tagged the Philippines as one of the world's biggest ocean polluters due to its reliance on single-use plastic. In Thailand, also a whale died last year after swelling more than 80 plastic bags. In the latest case, a whale with 40 kilos of plastic trash in its stomach died on Saturday in Southern Philippines where it was stranded a day earlier. वच्चे अगर आप इसको धंग से पढ़ोगे ना तो आपको यह मिलेगा कि एक जो बात हो रही है वो कि animals की मरने की बात हो रही है और यह इसके पीछे का कारण जो बताया गया है वो plastic waste का बताया गया है तो देखो होगे बी वाला sentence से तो देखे बी वाले के दो option है second और थर्ड अब बी को लिक्न कर रहा है ना तो यह single-use जो plastic है आपका वो इसका एपार्ट उसका वो दे रखा है linking part है तो दैट आट of that sort of pollutions तो यह जो pollution हुआ है which is किस कारण से हुआ है तो उसका रीजन ए में दे रखा है तो बी और ए आपस में link कर रहा है दो बी और ए ना आगर आप ढूंड़ोंगे तो आपका डी वाले में ही मिलेगा आप तो बच्छे आप यह पढ़ते हो ना आपके दिमाग में एंड लिफ्स बाइब बेगिंग तो एक ऐसा आत्मी जो एक जगह से दुसरी जगह घोमता रहता है मतलब भटकता रहता है और जो अपनी खाने-पेनी की चीज़े हो भीक मांगर करता है वह उसको वेगरेंट कहते हैं तो जनरली बंजारा इसका वह होगा ठीक है अच्छा इसका इसका उल्टा क्या होगा तो एसका उल्टा क्या होगा तो एसकेलेट मतलब होता है उपर बढ़ना तो रेड्यूस हो जाएगा बच्छे इसका एंटोनिम उल्टा होगा अगला बच्छे अपर्शन एनिमल और प्लांट बिलॉंगिंग ओरिजिनली टू प्लेस तो इसका करना क्या है बच्छे सेलेक्ट डवर्ड विच मींस दे सेम इस दे गुरूप तो सेम इसका मतलब क्या होगा तो इसका जो वन वर्ट सब्स्टिशन करोगा तो यह होता है कि आपका जो सेंटेंस है ना उसकी जो टें सेवरट इन डूट इसमें तीस्वाले में देखें तो फोर्थ क्यों नहीं होगा क्योंकि my house should not be parked in front of my car तो यहार my house था और your car अगर इसको देखोगे आप तो do not park your car in front of my house तो your car से start होगा subject होगा subject होगा है my house होगा नहीं यहां पर subject होगा your car होगा तो इसलिए यह पार्ट इसका सही है next is fill in the blanks the state government argue that it could not dash the increase in the teacher salary as awarded by the court state government है उन्होंने argue that that it could not increase in the teacher salary as awarded by the cat तो वो इट could not be government क्या नहीं कर सकता government afford नहीं कर सकता क्या इन्हीं इन ऐनको data कर सकता जो teacher की salary increase होई है then the court is awarded क्राइब तो फोर्थ पार्ट इसका हो जाएगा नाइन्थ देख दें फिर से नाइन्थ बच्चे वही है the elephant tusks are tracked from the domestic republic of Congo for two months custom officials in Thailand say it's the biggest sizer in the country in the country's history four tons of ivory with a market value of dollar six million it was an impressive haul officials says they were being transported to Laos from where they believed the ivory would be sold to customers across the Asia तो बच्ची यह हो क्या रहा है यह बात हो रही है जो आती के दान्थ होते हैं उसके बारे में बात हो रही है कि उसका जो वो हुई है illegal वो हुई है उसका उसके बारे में यह है तो अगर आप ध्यान से देखो कि कि तो हुआ कहां से है तो four tons of ivory with a market value आप तो चार टन की बात हो रही है जिसकी value इतनी थी क्योंकि एक बहुत बड़ा वो है एक बड़े amount में है उसके बात क्या हो बच्चे कि यह जो इतनी value जो है जब्त करा गया है मालियर तो c के बाद b link कर रहा आपस में देखो तो c और b आपस में linking है तो यह d option इसका आ जाएगा पहले आप starting पकड़ लिया करो उसके बाद कोशिश करो कि जो option दिये है उसमें देखो अगर c और a ही सही starting है ज्यादा था तो d और b तो आपको सोचना नहीं था पहले आप c से पढ़ लेते या a से पढ़ लेते तो आपको आइड़ रग जागे कि starting यह देखो इसका पढ़ोगे ना reading करोगे तभी आपका यह बन पाएगा पी क्यू आरेस वाला या ABCD वाला और बच्चे सो कोई shortcut है नहीं लोग कहते हैं पहले कि starting sentence ढूंड़ लो कोई ऐसा नहीं है बस आप एक बार read करते रोगे तो आपका mind अपने आप क्लिक कर देता है next get out of hand तो get out of hand होता है कि जैसे कहते हैं हाथ से बाहर निकल जाना कोई बच्चा होता है बिगड़ जाता है तो कहते हैं कि हाथ से बाहर निकल गया है उसी कहते हैं get out of hand यह होता है get out of control हो जाएगा इसका यह है क्या बच्चे इसको बोलते हैं idiom इडियम आपका है फिर बच् इसमें spelling mistake बता लिए, तो competition की spelling गलत है, उसकी spelling होती है, c-o-m-p-e होता है, i नहीं होता है, competition की तयारी हम लोग करते है, c-o-m-p-e होता है, select the wrongly spelled word, exemplify गलत है, exemplify का होता है, e-x-e होता है, exemplify, ठेकिन, exemplar बुकाती है, तो exemplify बच्चे ये e होता है, वहाँ पर a नहीं होता है, अ आप sentence error बता लाँको, due to the cyclone, it died, vast areas of the, vast areas of land have been flooded, road destroyed, and communication disturbing in Jimbabwe and Mosomakee, ठीक है, तो बच्चे इसमें कह रहा है क्या, कि जो cyclone आया है, उसकी वज़े से, जमीन जो है, flood जो है, और road जो है, काफी destroy हूए है, communication है, disturbed होई है, बच्चे यहाँ पर जो sentence में अगर देखोगे अपन, तो यह end के पहले देखो, road destroyed, अगर आप पढ़ोगे न, तो जो sentence का जो वो है, जो verb है यहाँ पर, वो past में लगा हुआ है, ed देखो लगा हुआ है, तो आगे देखो, end के बाद भी same thought process होना चाहिए, तो communication disturbing नहीं होना चाहिए, disrupted होना चाहिए, तो disrupting नहीं होना चाहिए, disrupted हो होना चाहिए, क्योंकि देखो, यहाँ पर, third form है, यहाँ पर भी verb की third form होना चाहिए, ing नहीं होगा, scientist and Cambridge University are, scientist at Cambridge University are, how plants can give us sustainable energy, तो जो scientist है Cambridge University की है, उन्होंने क्या करा, उन्होंने बच्चे क्या करा, आपकी जो option दे रखे हैं, तो देखो, investigation का मतलब क्या होता है, investigate का मतलब हो कि उन्होंने जाज करा, investigate करा, कि how plants can give us sustainable energy, तो पौदे हमें कैसे sustainable energy प्रवाइड करते हैं, उसके उन्होंने जाज करी, देखो, looking तो होगा, looking मतलब होता है, किस चीज़ को लगाता है, आप देखते रहना, बस, inspect का मतलब होता है, निरेक्षन करना, तो निरेक्षन में हम सही तेह तक जाते हैं, और उसकी कारण को पता करते हैं, ठीक है, इसको रूटनी मतलब होता है, सिर्फ छाटना होता है, ठीक, the main gate of the building was being guarded by gun-toting guards, तो इसका करना क्या बच्चे आपको, कि select the correct active form, तो इसको active में change करना है, तो फिर से वही active में sentence change नहीं होगा, देखे, was, sorry, sentence का व pause option देखेंगे आप, तो यह D option दो मिलेगा आपको, तो यह आपका correct answer हो जाएगा, अच्छा, first part क्यों नहीं हो आपका, तो यहाँ पर देखे, tense change हो गया, बी पार पे देखोगे, तो यहाँ पर भी building, और garden, देखे, बी का देखो region क्या है आपका, the main gate of the building, तो यहाँ पर sentencing गरत लगा रखा है, यह देखो, यह जो subject है, यह verb बन जाएगा, sorry, object बन जाएगा, और object जो है, वो subject बन जाएगा, तो object और subject की mistake है, तो इसलिए D option आपका जो होगा, वो सही होगा, अब देखे बच्छे, fill in the blanks है, an Italian mayor has been cleaning the streets along with his councillor after their town dash with no manual workers, it's reported, in fact, dash was sweeping in the pizzas in front of the dash, church in preparation for market day, dash, the deputy mayor, father, and a town councillor armed with a high-pressure hose, dash, sorry, full stop, the town, Genevievelli's last dash, retired six months ago, and nobody has been hired since then, we cannot do anything, we are blocked by beauty casey, dash, sorry, the mayor says, अब अच्छे जो यह है, इसका भरना आपको fill in the blanks, तो सबसे बेस्ट तरीका इसका यह होता है, कि आप एक बढ़ लिजे पूरा, उसके बाद options से उठा करके, आप जब check करना चालो करोगे, तो चीज़ा आपको clear होते चलेंगे, देखे, एन इटेलियन मेर हैस बीन क्लिनिग दे स्ट्रीट अलोंग विथ इस काउंसलन आप्टर देर टाउन, डैश विथ नो मैन्यूल वरकर, आफ्टर देर टाउन, उसका फर्स्ट ऑप्सन देखे यह, तो टाउन वज लेफ्ट विथ नो मैन्यूल वरकर, तो ताउन जो है बच हो जाएगा, with no manual workers, it's reported, डैश, in fact, was sweeping the pizza in the front of, in fact के बाद, देखे दूसरा क्या होगा, in fact, he was sweeping the pizza in the front of, तो किसकी बात हो रही है, यह, उसकी बात हो रही है, मेर की बात हो रही है, तो he क्या बात होगा, वहाँ पर he लगेगा, वहाँ पर, she तो है नहीं, वह, female तो है नहीं, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, he लगाएंगे, in fact, he was sweeping the pizza in the front of the, डैश, चर्च, in front of the, कौन सा चर्च, in preparation for the market day, तो, of the local चर्च होगा, लोकल चर्च, वहाँ के लोकल चर्च थी, उसकी बात हो रही है, in preparation for market day, पॉमा, डैश, the deputy mayor's, father and a town councillor, armed with a high pressure hose, डैश, फोर्थ हो alongside, the deputy mayor, उनकी साथ साथ, उनकी साथ साथ कौन था, mayor के साथ में, the deputy mayor's, father and a town councillor, armed with a high pressure hose, ठीक है, तो alongside होता है, उनकी साथ साथ, the town's, the police last dash, last worker, retired six months ago, and nobody has been hired since, तो, जो वो थे, क्या ना, worker थे, वो last, कितने, जो last workers था, रिटायर था, वो छे मन्त पहले के, रिटायर हो चुके थे, और कोई भी अभी तक हायर ने किया गया था, इसलिए, वहाँ पर गंदीगी, फैले होई थी, तो, क्या होगा, यहाँ पर, workers होगा, क्योंकि, जो, काम करने वाले होते हैं, उनको, worker बोला जाता है, ठीक है, नेक्स देखते हैं, select the most appropriate meaning of the given idiom, इसका बताना आपको, idiom का वो, मीनिंग क्या होगा, costs, an arm and a leg, तो, एक ऐसी चीज, जिसके लिए आपको एक हाथ देना पड़े, और एक पैर देना पड़े, तो, इसका मतलब बहुत कीमती चीज होगी, तो, very expensive होगा, जिसके लिए आपको अपना हाथ देना पड़े, और पैर देना पड़े, तो, एक मोहावरा है, बस तो, इस for a better job, for the last two months, but nothing isn't right, तो, इसमें करना क्या आता, तो, इसमें करना था, substitute करना आपको, जो ये underline part है, मतलब इसको replace करके, कुछ सही जगा यहाँ चीज भर नहीं आपको, तो, बच्चे, आपको पता होगा, एक word sentence होता है, I have looking, मतलब looking for, तो, बच्चे, ये looking for होगा, looking for मतलब मैं धूंड रहा हूँ, किसी चीज की खोज कर रहा हूँ, ये किसी चीज की तलाश में हो, I have been looking for, have been क्यों लगेगा, क्योंकि I plural है, तो, उसके लिए have का use करेंगे, I have been looking for a better job, ठीक है, अगला देखिए, synonym बताना आपको tilt का, आपको पता है, tilt होता है, जो मोड़ा होता है, slant बोलते हैं, उसको tilt, आपने physics में पढ़ा होगा, tilted figure पढ़ा होगा, maths में tilted figure पढ़ा होगा, तो tilt मतला होता है, slant, ठीक है, तो यह हो जगा इसका first, क्योंकि Synonym पूछाता है, तो बच्चे ये 25 कोश्चन होगे आपके, चार जून सेकेंड शिफ्ट के, तो बच्चे आप को होती रहेंगी, आप कोई doubt हो, आपको कोई problem हो, या कोई चीज आप चाहते हो improvement के लिए, तो आप comment box में जरूर लिखना है, ठीक है, ठीक है, बच्चे रखता हो, ठीक है,